नमस्कार दोस्तो आज की 5 मलज़दार पहलियों में आपका स्वागत है चलिए पहली पहली की तरफ चलते हैं पहली पहली में आपको बताना है कि इन में से कौन एक जॉम्बी है ध्यान से देखिए और फिर अपना जवाब दीजिए आपके पास 10 सेगंड है चलिए गड़ी को शुरू करते है अगर आपको इस पहली का जवाब मिल गया है तो मुझे कमेंट करके बताना समय खत्म होने वाला है चलिए अब जवाब जान लेते हैं दरसल जॉम्बी पेड़ों के पीछे छिपा था क्या आपका ध्यान इस तरफ गया था मुझे कमेंट करके बताओ चलिए दोस्तो दूसरी पहली की तरफ चलते हैं दोस्तो इस पहली में आपको बताना है कि यहाँ पर कुल कितने ट्राइंगल्स हैं तो क्या आप तयार हैं आपके पास सिर्फ 10 सेगिंड होंगे मुझे अपना जवाब कमेंट करके बताना चलिए घड़ी को शुरू करते हैं कोई जल्दी नहीं है ध्यान से गिनो और फिर कमेंट करके मुझे बताओ अगर आपको और ज़्यादा वक्त चाहिए तो आप वीडियो को पॉस भी कर सकते हैं समय समाप चलिए जवाब जान लेते हैं यहाँ पर कुल 20 ट्राइंगल्स थे दोस्तो क्या आपका भी यह जवाब था मुझे कमेंट करके बताना चलिए आज की तीसरी पहली के तरफ चले आपकी स्क्रीन पर धेर सारी खुबसूरत पतंगे दिखाई दे रही है यह सभी एक जैसी नहीं है इन में से एक पतंग बाकि सभी से अलग है क्या आप बता सकते हैं कौन सी पतंग सबसे अलग है इस पतंग को ढूड़ने के लिए भी आपके पास सिर्फ 10 सेकिंड होंगे चलिए घड़ी को शुरू करते हैं मुझे अपना जवाब कमेंट करके जल्दी से बताओ समय समाप्त चलिए जवाब जान लेते हैं यह वाली पतंग सबसे अलग थी चलिए दोस्तों आज की चोथी पहली की तरफ चलते हैं चलिए इस पहली को द्यान से सुनिए किताबों की एक अलमारी में एक किताब का इस्थान राइट साइड से नुवा है जबकि लेफ्ट साइड से उसका इस्थान छटा है क्या आप बता सकते हैं अलमारी के इस खाने में कुल कितनी किताबे हैं इस पहेली का जवाब देने के लिए आपके पास 10 सेकंड होंगे चलिए घड़ी को शुरू करते हैं मुझे अपना जवाब जल्दी से कमेंट करके बताओ देखते हैं कौन सबसे पहले कमेंट करके बता पाता है समय समाप चलिए जवाब जान लेते हैं इस अलमारी में कुल 14 खिताबे हैं दोस्तों क्या आपका भी यही जवाब था मुझे कमेंट करके बताना चलिए अगली पहेली की तरफ चलते हैं कि आज की आखरी पहेली है आपको इन दोनों तस्वीरों में तीन अंतर खोज कर निकालने होंगे तो क्या आप तैयार हैं चलिए घड़ी को शुरू करते हैं अगर आपको कोई अंतर दिखाई दे तो मुझे कमेंट करके बताना समय समाप होने वाला है चलिए जवाब जान लेते हैं क्या आपका ध्यान इस पोधे की तरफ गया था पीछे रखा हुआ टावल गायब है इसके अलावा टेबल के दोनों पैर भी गायब है दोस्तों क्या आपको ये सभी अंतर मिल गए थे मुझे कमेंट करके जरूर बताना आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको इसी तरह की मज़ेदार पहलियां हल करना पसंद है तो लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक कीजिए और अगर आपको जासूसी पहलियां पसंद है तो राइट वाली वीडियो आपके लिए है